सो हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको आपके पास अगर आपके घर में कूलर होगा तो इसको आपकी इस तरी से ठीक कर सकतो आज मैं आपको सिखाऊंगा तो वीडियो बहुत ही इनपोर्टेंट है आप अगर एक कूलर ठीक करना चाहते हो या फिर कूलर आपका अगर खराब हो जाए तो आप आगर ठीक करना चाहते हो, वीडियो को लाज तक जरूर देखना, हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है स्वाराज, आपको हमारे चैनल पर स्वागत है, आज के इस वीडियो में आपको ये वाला जो कूलर है, इसको में ठीक करना सिखाऊंगा और दिखाऊंगा, तो देखिए, यह मेरा स्टपर है का टूल से, मतलला स्कूटर है वार टेस्टार, इससा वीडियो मेरे चैनल पर है, आप चाहे तो वो सब वीडियो जाकर देख सकते हो, तो देखिए, मेरे पास ये सिरीज बल्ब है, मैं इसको सब सब लगा लेता हूँ, यहाँ पर ये सिरीज बोर्ट, सिरीज बोर्ट का भी वीडियो है, आप किस तरी के सिरीज बोर्ट बनाना चाहते हो, तो मैं जश्ट कुछ दिन पहले बना है, वीडियो चाहे तो आप जाकर देख सेकते हो, या फिर लिंक में, डिस्क्रिप्शन में, या फिर आई बेटन में आपको दे दूँगा, तो यहाँ फर देखिए, यह मेरा सिरीज लीड याँ यह फर है मेरा टूल सब कुछ, तो आप आमार चैनल पर नए हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके रखे, और बगल में घेंटे हैं काल पर सेट करके रखना, तो चलिए शुरू करते हैं, तो दोस्तों, यहाँ पर सब सब इल आपको सिरीज बोर्ड में लगाना है, आपको अपना 3-pin, तो देखे, हमने लगा दिया में फिर सब्लाइ अल्रेड है, तो लगाने के बाद आपको आपको आपना सूज इसको मोड आए, देखे, हमने फैन में फैन के मोटर का सूज मोड रहा है, तो अपना लाइट जल रहा है, और बागे swing motor भी चल रहा है and moving pump motor भी हमारा चल रहा है तो इसमें क्या fault है चलिए मैं आभी चेक करके आपको दिखाता हूँ मैं इसको solve भी करके दिखाऊँगा क्या इसमें खराब ही है वो solve करके दिखाऊँगा वो भी free में इसको एक भी पैसे नहीं लगा यह मेरा ठीक हो चुका है हो चुका है तो किस तरीके से हुआ है और क्या क्या fault है तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ आवाज हो रहा है बस नहीं घूम रहा है सबसे बिले में इसको cover को में खोल लेता हूँ क्योंकि खोलने कार मुझे थोड़ा बहुत नौलज में पता चल जागा कि इसमें क्या fault है तो देखिए इसमें मैं खोलनेता हूँ यह रहा देखिए बहुत ही मेला है सब जम चुगा है अंदर तो देखिए यह घूम मतलब आवाज हो रहा है बट नहीं गूम रहा है खोल लेता हूँ क्यूंकि यह सबसे बहले ज़रूरी काम है नहीं तो मुझे इलेक्रिक शॉक लाग सकता है आपको भी तो सबसे बहले इसको खोलने के इसको चेक करना है यह हैं जो चेंज करेंघ करेंगे कि यह करके चेंज CHन हमारा खृती इसको चेंज कर reliably सेरी या salahed आगौने के लिए फंट दूसरा को अधर बरत काला क्फारी हिसं पूर विश्कल अधरल सब्सक्रासिद एक बसके स्प्लाइट परिया है । और मेरे पहले चेक किया हुआ था इसलिए मैं सीरीज पर नहीं लगाँगा तो देखिए इसको में अभी हम लगाते हैं सो देखिए में लगाते हैं फर भी यह ने गुम रहा है ज़स्ट आवाज ही हो रहा है हाथ से अगर घुमाएंगे तो थोड़ा बहुत घुम रहा है बड़ उतना स्पीड से नहीं गुम पा रहा है तो इसमें क्या फ़ल्ट है तो अब एक तो फॉल्ट हमर सॉल्फ हो चुग है मतलब क्यापस्टर इसका ओक है बट इसमें अभी फॉल्ट है या वाइंडिंग का या बूश शाफ तो इसमें पाम हो चेक हो जो चाहिए क्यापसटर खाथ से नकिख लैते है बाहर निगें बाहर निकलन के बाद इसमें तो मुझे है फोड़ा वहाथ हुआ कि जूब है अंदर यहां पर हम ने इसको खोलेंगे सूच को खलने बाद के निए निया państwa वार व सब देखा है तो यह देख़ेगे यह ब्लाक तो इसको भी खोलवा जानेये थिए सभंनी ाक, है यह सबीबर डूर 10 छहल को चली तो चले में यह थीनों को खोल लेता हूं उन्सके आपको देखा देता हूं तो देखिए हमार तीनों जो खुल चुका है तो खुलने के बाद इसको हमने बाहर निकलना है जो नीची के तरफ हमने जो मोटर के तरफ इसको बाहर निकलना है तब हम इसको अच्छे तरगे से चेक कर सकते हैं तो देखिए यह रहा अंदर के साइड हमने इसको बाहर निकलन तो इसको चेक करने के लिए हमें अपर supply है already तो अभी इसको जो वायर है इसको हमें चेक करना है यहाँ पर चार वायर है एक blue को लगाना है और नहीं भी भी नगा सा सथी तो red को एक blue एक red पर तो जल रहा है light आपके स्पार्किंग से पता चल जागा है कि इसमें सप्प्लाय ओल्ड आ रहा है तो लाइट को में नहीं दिखा पा रहा हूं क्योंकि वह मेरा दूसरी जगा पर है हमारा सिर्ज लाइट वाइंडिंग भी सही दिखा रहा है तो फल्ड आ चुका है हमारा जो है बूश के अंदर या फिर शाफ्ट के अंदर तो इसको खोलने के लिए मोटर को खोलना पड़ेगा मोटर को खोलने के लिए सबसेल पीछे का धक्कन को खोलना है और पीछे के देखे यह आपने चार के नट है जो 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 जाँग लग जाता है तो जो जो जाँग लग जाता है तो इसको खोलने के लिए आपको थोड़ा अच्छी क्वालिटी का टेस्ट है और स्कूट्राइवर के जोरत है तो देखिए मेरे पास है बढ़िया स्कूट्राइवर और प्लस है इसको आप खोल सकते हो मैं इसके तुर इसको कोल दूंगा तो इसका जो यह देख तो टपर या company का इसका वीडियो है चैनल पर आप चाहे तो जाकर देख सकते हो तो देखिए इसको तो मैं भी खौल लूँगा फोलने के बाद है जो पीछे का जो जोंग लगने के करण यह नहीं घुमता है या फिर तूट जाता है या फिर दोनों तरफ घुमता है यह तीन फ्रॉब्लम होता है ज्याज़ाता तो इन वेसे अगर इसे दोनों तरफ घुम रहा है तो आपको एक ही चांस आपको इसको जो हैंड ग्रांडिंग मेसिन के इसलिए यह एजी में खोल रहा है जो चारों नट है इनको मैं खोल लेता हूं बहुत ही आसान तरीके से क्योंकि यह आगा हमारे जॉंग उतना भी जादा नहीं लगा है तो चले हम इसको खोल लेता हूं सबसे फिले तो देखिए हमने इसको खोल के बाहर निकल लिया हूं पहले से तो इसको भी हम थोड़ा बाहर लेंगे क्यूंकि यहां पे ज़्यादा मतलब जगा नहीं बाद लेने के भाद ब्लेड एक एक स्कूल दिया हूं इसको चेक करना एक बूष्ट के बूस्ट सही है या खरब तुषक करने से अंदर से खरब एक सही चेक करने के यह वहाँ पर नीचे आप डाउन तो देखिए मैं क्यामेरा को थोड़ा फोकस करके आपको दिखा देता हूं इसको आप एंड डाउन है या नहीं तो थोड़ा बहुत आपको आइधिंग नहीं दिख रहा होगा मुझे लगता है ज़स्ट है इतने में कोई बात नहीं तो चलिए मैं इसको भी खोल लेता हूं खोलने के बाद इसमें क्या प्रॉल्म है अच्छी तरीके से मैं अपको देख लेता हूं तो देखिए इसका पीछे का जो nut है इसको हमने खोल लिया हूँ तो देखिए तो चारो को nut जो लंबा लंबा nut लगा हुआ था यह देख सकतो इसमें से दो मेरा टूट चुका है और जो दो यह अच्छा है तो दो तो मुझे नए लगाना पड़ेगा तो देखिए इसका जो केपस्टर को वाइर सब कुछ खोले हूँ इसको अभी निकलना है इसको उपर थोड़ा जॉट लगा था तो मैं इसको थोड़ा क्लिन कर दिया हूँ इसलिए यह आसान तरीकर से बहार निकल आ रहा है सो देखे यह बहुत आसाने से बाहर निकाल चुका है भूज भी सही दिख ता हूँ बर इसको थोड़ा मेला था उसको मैं क्लीन कर दिया हूं अल्रेड़ी तो देखिए अभी इसको चेक करना है जो इसका boost ही है या खराब तो इसको चेक करने के लिए तो मैं oil के भी जरूरत है आप चाहे तो oil का use कर सकतो अच्छा वाला oil है उसका use करना तो आपके लिए better रहेगा अब engine oil का भी use कर सकतो कोई दिक्कत नहीं है तो सबसे बहुत कर लेता हूँ इसके जो boost jam पर set होता है वहाँ पर इसको लाना है लाने के बाद इसको check करना है मतलब जो up and down play है या नहीं तो मैं इसको ठोक कर इसके अंदर इसके जगा पर इसको ले लेता हूँ सबसे बहले तो इसके जगा पर आ चुका है अभी तो अभी हमें चेक करना है इसका play मतलब up and down तो देखे कुछ इस तरीके से तो इसमें play उतना भी नहीं है मतलब boost and sharp यह दोनों भी सही है तो अभी हम इसको क्या करना है इसको fitting करेंगे फिटिंग करने के बाद उसके बाद हम इसको चेक करेंगे यह चलता है या नहीं तो फिट करने से वेले हमें थोड़ा oil के जरूरत है मतलब oil ज़्यादा यहाँ पर बूश के साड में तूला लगा है तूले के अंदर oil हमें store करके रखना है जितना ज़्यादा oil store करके रखेगा तूला उतना फ्री रहेगा हमारा motor और उतना दिन तक चलेगा फ्री में कोई दिक्कत नहीं आएगा तो हमने अच्छे तरिक से तूला है उसमें ज़्यादा oil दे दिया हूँ और पी और oil दिया हूँ आप चाहे तो ब्लाक कलर का इंजिन ओल मत देना ब्लाक कलर का मत जला हुआ इंजिन ओल मत देना जो बाकी जो इंजिन ओल क्लीन या फिर रेट कलर का वो दे सकते हो कोई दिक्कत नहीं है तो देखे हमें इस टड के जरूरत है मेरे बैक के अंदर देखी है हमारे जादूई बैक इसके अंदर दो श्टड मिल चुगा है अल्रेडी तो इस दोनों को लगाने का बाद जो चारों नट है और बोल्ट है या जो श्टड है इसको भी हम टाइट करके आपको दिखाते ह यह चलता है या नहीं तो मैं यहां पर इसको फिट कर देता हूँ और हाँ दोस्तों आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना आपका इफाइदा होगा क्यूंकि मैं इसी तरह के से इंट्रेंस्टिंग एंड इंपॉर इसका अपने डाउन प्ले चेक कर लेता हूँ यह थोड़ा है तो इतना जरूरी है नहीं तो यह नहीं गुंता है मतलब जाम होके रहेगा नहीं तो इतना प्ले अपने डाउन नहीं होगा तो तो सबस्राइब हमें यह देखिए हमारा मेन वायर अभी हमें क्यापसिटर को जोड़ना है जोड़ने कर वाद इसको सप्लाई देकर चेक करना है तो देखिए हमें मेरे पास एक 4MFD का कैपसिटर को जॉइंट कर दिया हूँ अटेच कर दिया हूँ देखिए मोटर के साथ अभी मोटर घुमेगा तो इस लिए में थोड़ा इस साथ दोनों साथ जर्णास कर देखिए मैं जल रहा है पहले की तरह बड़ कोई बात्य है मैं अब इसको डारेक्ट में लगाता हूं नहीं I think मुझे चाहिए तो घूमना चाहिए था क्योंकि इतना मेनत किया हूँ इसका पिछे तो देखे अभी मैं आउन करता हूँ देखता हूँ देखता हूँ देखे देखे तो यह देखे गूम रहा है हमारा मोटर जो कि बहुत ही बड़ी है यह एकदम फ्री में बन चुका है हमारा मोटर तो देख सकतो हूँ यह घूम रहा है कितना स्पीड में मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ अच्छी तरीके से तो देख सकतो हूँ यह हमारा ठीक मतलब ठीक यह हमारा क्लॉग वाइस ही घूम रहा है कोई दिक्कत नहीं है तो अभी इसको अभी हमें फिटिंग करना है अपने कूलर के उप अंदर प्राइबो अभी इसको अभी यहifully चीज के प्लेट कर लेता हूं धोको ब्लेट को वहमारा ईसको और यह ब्लेट कर dranches ईसको करदेता हूं इसको आपको ब्लेक के तरह समझा दूंगा किकि वह वाला बहुत ही important है अब अगर उल्टा पुल्टा लगा गए तो फर्स्ट तो आपका motor नहीं घुमेगा और दूसरी बाद जो आपका motor जलने का chances है तो सबसे बिले इसका जो चारो nut है इसको tight कर लेना है तो मैं इस चारो को tight कर लोता हूँ अब आपको अच्छे देखा देता हूं उसके बाद में आपको वायर जो इसको जॉइन करना है तो देख सकतो है हमार जो tight हो चुगा है तो अब हमें पूरा ना वलाई लगा हूँ कियोंकि अबर जो पूरा ना वलाई सही था नए वला लागाने से भी नई घुम रहा था पह है यह हमारा common और red black and white यह हमारा speed control के लिए तो सबसे बिले जो blue वायर है इसको हम लगाएंगे common में मतलब जब हम यहां पर हमारा सब का वायर एक एक लगा हुआ है एक face का वायर एक water motor का वायर एक swing motor का वायर है तीन वायर यहां पर लगा हुआ था तो देखिए हम किस type के इ देखिए L321 इस अगर के number लिखा हुआ है तो आपको कौन सा वायर कहा पर लगाना है तो black को लगाना है यहां पर 3 पर and white color लगाना है 2 पर and red color लगाना है 3 पर sorry 1 पर तो आप मैं इसको लगाने के बाद आपको दिखा देता हूँ कि आपको किस type का लगाना है तो देखिए हम नमबर पर white बला wire और जो एक नमबर है वहां पर red बला wire लगा दिया हूँ और common को हमने पहले आपको दिखा दिया ओ जो हमार ब्लू का वायर को हमने common पर लगा दिया हूँ अपि लगाना से बिले चेक करना हमें देखता हूँ white थीक ठाक है या नहीं थीक ठक था अभी में इसको जो डारेक्ट पर ही सबसुआ भी स्रीज में लगा लेता हूँ कि इतना वाइरिंग किया हूँ तो आगर मिश्टेक हो जाए कहीं पर तो मिस्टेक नहीं है यह सही है तो अब यह इसको खोल कर पैरालाल पर लगाता हूं डारेक्ट 220 गोल्फर तो देखिए मैं इसको सुईच अल्रेडी ओन है तो देख सकतो हमारा जो फैन है एक कूलर जो घूम रहा है मोटर तो मैं आपको दिखाता हूं आपको पीड़ियर तो चलिसका measure चόड़ आपको de Congo the या नहीं हाई लो मीडियो में और तो देख से तो यह तीनों जए घूम रहा है अच्छे तेरी से काम कर रहा है तो हमारा कूलर जो बनके तयार हो चुग है वह फ्री में यूँकि आपके सामने में आपको दिखाएंग क्या क्या इसका फर्ड था सो मैं अभी इसको जो कवर इसको में फीट कर लेता हूँ फीट करने से बेले मेरा एक ही रुकेश्ट है अपने अगर अब तक सबस्काइब नहीं किया सब्सक्राइब करके रखो दोस्तों हमारे इस चैनल को क्योंकि आपको बहुत ही इंपोर्टेंट चीज देखने को मिलता है हमारे इस चैनल पर जो की कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगा पूरे यूटूब पर सो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलता हूँ बहुत ही जल्द आपके लिए नए वीडियो लाओंगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना तो वीडियो लाच तक देखने के लिए बहुत बहुत सुक्री आपको थांक्यू वेरी मच